हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप? शिवरात्रि की आप सभी बच्चों को बहुत बहुत शुभकामनाएँ। लॉर्ड शिवा आप सभी के ऊपर अपनी कृपा बनाए रखे, बस मेरी मनोकामना यही है। आज की वीडियो स्पेशली कुछ चीज़ों से सिर्फ मैं नहीं, जितने भी टीचर कम्युनिटी हैं वो सभी किसी न किसी वजह से परेशान हैं। आप थोड़ी सी बातों को समझिएगा। मैं आज ये वीडियो बना रहा हूँ और मैं ये भी श्योर नहीं कह सकता कि कल के दिन मैं इस यूट्यूब चैनल पे रहूँगा या फिर प्ले स्टोर पे रहूँगा या नहीं रहूँगा, लेकिन हम इस तरीके से नहीं कर सकते कि जो कोई हमारे साथ मनमानी करे हम चुपचाप सहते जाएँगे। मैं बात कर रहा हूं सर गूगल की। अभी तक हम बच्चों को, मेरी एक ही कोशिश थी कि मैं बहुत सस्ते से सस्ता कोर्स बच्चों को प्रोवाइड करूं। आप देखेंगे सर bcom का जो कोर्स है, bcom का कोर्स है, आपने कभी ना कभी ऑफलाइन ज़रूर पढ़ा होगा, तो कहीं से भी आप पढ़ते हो तो कहीं भी अच्छे इंस्टीट्यूट, थोड़े से अच्छे इंस्टीट्यूट की बात कर रहा हूं, तो मिनिमम थ्री थाउजेंड रुपीज़ आपको पेमेंट करना होता है, आपको वहां जाना होता है और पढ़ना होता है, और अगर आपको वहां पे किसी दिन छुट्टी हो जाए तो वो क्लासेस भी नहीं मिलती। हमने इस चेंज को ब्रेक किया और आपको कोर्स मात्र चार सौ पिछहत्तर रुपये यानी पाँच सौ से भी नीचे हमने प्रोवाइड करना स्टार्ट किया। इसके अंदर भी बहुत सारे हमारे खर्चे होते हैं, मैंने कई बार आपको एक्सप्लेन किया। वैसे उन खर्चों से आपका कोई लेना देना नहीं है, जैसे कि मान लो आपका गवर्नमेंट का टैक्स है, ठीक है, इसके साथ साथ और भी बहुत सारे एक्सपेंसेस होते हैं, उन सारे एक्सपेंसेस को हम बियर करते हुए हम अपना थोड़ा बहुत गुजारा कर पा रहे थे कि हम एटलीस्ट लॉस में नहीं थे, लेकिन हाँ हम सर्विस देने के कैपेबल चल रहे हैं। लेकिन एक सबसे बड़ी बात आई सर, गूगल ने क्या कहा कि भाई बच्चे जितने भी हैं, मैं सिर्फ गूगल की बात कर रहा हूं, जितने भी स्टूडेंट हैं हम ऐसा करेंगे, या जो भी हमारे कस्टमर है, इस बात को ऐसे समझिएगा, जो भी हमारे कस्टमर है उन सभी कस्टमर को जो भी पेमेंट करेगा, जो भी पेमेंट करेगा हम डायरेक्टली उनसे पंद्रह से, यानी पंद्रह तो छोड़िए, वो कह रहे हैं कि हम थर्टी परसेंट उनसे हम कमीशन लेंगे, यानी उनका कहना है। और ये चीजें बच्चों के ऊपर, मतलब एज अ कस्टमर के ऊपर बर्डन डाला जा रहा है। जैसे ही सौ रुपए का मेरा कोर्स है, आप उसको बाय करने जाओगे तो आपको सौ रुपए का नहीं पड़ेगा, वो एक सौ तैंतीस रुपए का पड़ेगा।
उनका ये मानना है, वो पड़ेगा एक सौ तैंतीस चौंतीस रुपए का। यानी सीधे सीधे आपके कोर्स की प्राइस तीस परसेंट बढ़ा दिए गए हैं। जैसे मैं अगर अभी पाँच सौ रुपये का कोर्स दे रहा हूं तो मैं साढ़े छः सौ का डिस्काउंट दे के मैं पाँच सौ का करता हूं, इस पे थर्टी परसेंट बढ़ा लो तो एक सौ पचास रुपये बढ़ जाएगा, यानी आपका कोर्स का प्राइस साढ़े छः सौ। मैं अपने कोर्स की प्राइस नहीं बढ़ा रहा, लेकिन गूगल ने बोला कि भैया हमारे प्ले स्टोर पे आपका एप्लीकेशन है तो एप्लीकेशन है तो हम एक सर्विस दे रहे हैं और उसके बदले हम तीस परसेंट लेंगे। आप एक बात सोचिए, इतना तो जीएसटी भी नहीं लिया जा रहा गवर्नमेंट का, इतना तो हम प्रॉफिट मार्जिन भी नहीं होता किसी का। अगर किसी भी व्यापार की बात करें, बिजनेस की बात करें, तो उनका प्रॉफिट मार्जिन कितना होता है, हद मार के दस परसेंट, पंद्रह परसेंट। जिसका बीस परसेंट मार्जिन होता है ना, वो मान के चलो कि लीडर होता है बिजनेस के अंदर। अब गूगल कह रहा है कि थर्टी परसेंट लेंगे और वो भी हम क्या करेंगे, कस्टमर से वसूल लेंगे। तो जितने भी बच्चे हैं, मेरे कोर्स का प्राइस कम होने का रीज़न ये बिल्कुल भी नहीं है कि हम आपको कंटेंट उस लेवल का नहीं दे रहे हैं। कंटेंट हम बेस्ट से बेस्ट लेवल का दे रहे हैं और वो भी लाइव क्लास और बहुत सारे फीचर्स के साथ। हमारा मेन मुद्दा यही था कि आप जो ज़्यादातर बच्चे कॉलेज में जाते हैं, उनकी जो मजबूरी है, उनकी पेन है, मैं सभी बच्चों का नहीं बोल रहा, फिर भी मैं दावे के साथ कह सकता हूं अस्सी परसेंट स्टूडेंट होते हैं जो बारहवीं के बाद जिनको नौकरी करनी पड़ जाती है या वो घर वाले पेरेंट्स के ऊपर डिपेंडेंट रहते हैं। और जब हम बड़े हो जाते हैं अपने लाइफ के अंदर, तो हमें पेरेंट्स से भी पैसे मांगने में थोड़ी सी हेजिटेशन होती है और हिचकिचाहट, थोड़ी सी शर्मिंदगी महसूस होती है कि यार अब बड़े हो गए हैं, फिर भी अब अच्छा नहीं लगता पैसे मांगना। तो इसलिए हमने इतने कोर्स का प्राइस रखा कि जितना कि आपको पेरेंट्स ना भी, मतलब कि मिनिमम से मिनिमम, जो कि आपको एज अ अपने पॉकेट मनी को भी सेव करके आप उस कोर्स को बाय कर सकते हो। लेकिन वही कोर्स हम हम कोशिश कर रहे हैं कि हमारे हिंदुस्तान के अंदर हम ये चाह रहे हैं कि मतलब एकदम लो से लो हर बच्चा पढ़ ले और एक इंडिया जो है, जो हमारे प्रधानमंत्री का एक सपना है कि सशक्त भारत, यानी कि इंडिया एक एजुकेटेड इंडिया विश्व गुरु बने, तो उसी विजन के साथ सभी टीचर जुड़े हुए हैं, सिर्फ मैं नहीं, सभी टीचर परेशान हो, चाहे कोई भी टीचर हो, इस बात को लेके सभी टीचर परेशान हैं कि सर ये तो बहुत एक तरीके से ऐसे हुआ, अगर हम उनको पेमेंट नहीं करते हैं तो उस केस के अंदर क्या होता है कि वो हमारे एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से हटा देंगे, और जब हम उनके प्ले स्टोर को वो एप्लीकेशन हटा देंगे वो, तो फिर हमें क्या करना पड़ेगा, हमें उसी के हिसाब से फिर काम करना पड़ेगा। अब बच्चों को हमें क्या वेबसाइट पे देंगे, मोबाइल के अंदर वेबसाइट पे नॉट इजी टू यूज होता है, हर बच्चे के पास लैपटॉप नहीं है, हर बच्चे के पास कंप्यूटर नहीं है, हर बच्चे के पास इंटरनेट कनेक्शन नहीं है जो कि कनेक्ट करके करे। मोबाइल में तो इजी टू यूज था ये, अगर यही इनका मंशा था तो पहले ही गूगल को प्ले स्टोर जो हमें दिया गया एंड्रॉयड मोबाइल, ये होना ही नहीं चाहिए था। इससे अच्छा तो अब ये मोबाइल तो कीपैड वाला बन गया एक तरीके से। तो अब ये बात मेरे समझ में नहीं आ रहा। अब बच्चों को अगर हम बोलते हैं कि बच्चे आप ना इसके अंदर कुछ अभी टाइम लगेगा, हम एक एप्लीकेशन आपको दे देते हैं, आप इसको इंस्टॉल कर लीजिए। तो जब एप्लीकेशन इंस्टॉल करते हैं तो गूगल भी बड़ा चालाक है, जब भी कोई चीज़ डाउनलोड करोगे जिसमें उसकी कमाई नहीं है, जिसमें उनकी कमाई नहीं है, वो फट से बोल देगा कि आपके मोबाइल को हार्म कर सकता है। और हार्म करते ही, ये वर्ड सुनते ही, या बोल देगा वायरस हो सकता है, ये शब्द सुनते ही आप घबरा जाते हो और घबराने के बाद उस एप्लीकेशन को डाउनलोड ही नहीं करते। भाई ऐसे पता नहीं अंट संट इतने ऐप पड़े हुए हैं प्ले स्टोर पे जिसका कोई मायने नहीं है, बैटिंग ऐप पड़ा हुआ है, उसके ऊपर कभी भी गूगल नहीं बोलेगा कि आपको थ्रेट हो सकता है इस एप्लीकेशन से। आपके इतने सारे पैसे वाले जो लोन वाले आए हैं, जिनके कई लोगों ने आत्महत्या भी करी, उस पर गूगल ने नहीं बोला कि इस एप्लीकेशन को मत करो, थ्रेट होगा, आपके सारा डेटा लीक हो जाएगा, ऐसा कभी नहीं बोला। लेकिन एक हम पढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं, अगर हम अलग से एप्लीकेशन कोई भी डलवाना चाहें अगर किसी स्टूडेंट के फोन में कि ये वाला डाउनलोड कर लो लिंक से, तो वहां पे थ्रेट का ऑप्शन कर देता हूं। उन्होंने ऐसा सिस्टम मैकेनिज्म बनाया हुआ है। तो मान के चलो एक ये हम मैं मेरा ये मानना है कि जो भी हमारे देश की सरकार है, गवर्नमेंट है, उसको इस पे हाईली एक्शन लेना चाहिए कि आपको, या फिर उनको कुछ ऐसा मैकेनिज्म तैयार करना चाहिए कि हमारे पास कोई सेकंड ऑल्टरनेटिव होना चाहिए। आज के दिन मैं इतनी बातें कर रहा हूं, हो सकता है कि वो प्ले स्टोर से या फिर मेरा यूट्यूब चैनल भी डिलीट कर दें, हो सकता है, क्योंकि इन्हीं के गूगल का ही सारा प्रोडक्ट है। और मेरा मानना है कि गूगल एक तरीके से हर बात को मॉनिटर बहुत ज़्यादा एक्सेसिव हो रहा है। इनफैक्ट और अदर कंट्री के अंदर ये मैं देखूं तो गूगल इतने ज़्यादा मोनोपोली, इतने ज़्यादा चीज़ों को कंट्रोल नहीं करता जितने इंडिया के अंदर कंट्रोल किया जा रहा है। ये एक बहुत ही मान के चलो हम बोलते हैं वॉर आएगा, एक तरीके का ये वॉर ही है, और इस वॉर के अंदर कोई वेपन्स की जरूरत नहीं है, लोग अपने आप गुलाम बनते जा रहे हैं। उनको बोलना नहीं है कि आप गुलाम बन गए, हमने आपके ऊपर जीत हासिल कर दी। लोग खुद बोल रहे हैं कि हम हार गए और आप जीत गए, ये कहानी है। फिर दोबारा हम उसी साइड जा रहे हैं जहां से हम निकले थे 200 साल पहले। तो मेरा बस यही आप सभी बच्चों से रिक्वेस्ट है कि आप सभी भी इन चीजों को समझिएगा, आप सपोर्ट करिए चैनल को। मुझे उम्मीद है कि चैनल को क्या हमें सपोर्ट करेंगे, और ये बातें कहीं ना कहीं ट्विटर पे कैंपेन, क्योंकि मुझे इतनी ज़्यादा नॉलेज नहीं है, फिर भी मैं एक ट्विटर का लिंक किसी से बनवा के नीचे डालूंगा, कैंपेन वगैरह जो भी कर सकते हैं। ये वीडियो आपके इतने सारे, क्योंकि मैं एक छोटा सा एक, मैं सिर्फ आपको एक सब्जेक्ट पढ़ा रहा हूँ, लेकिन मेरे से जो बच्चे कनेक्टेड हैं उसमें एकदम लो से लो तबके से लेके बड़े से बड़े फैमिली से बिलोंग करने वाले स्टूडेंट हैं जो कि कहीं ना कहीं इस बात को पहुंचा सकते हैं कि सर ये सिस्टम हमारा बदलना चाहिए और बहुत जल्दी बदलना चाहिए। तो होपफुली आप समझोगे। कोर्स का प्राइस ये एक या दो दिन में इन्होंने अल्टीमेटम दिया हुआ है कि मार्च एंड या अप्रैल स्टार्टिंग या जैसे भी होता है एक दो दिन में, क्योंकि आपको मेजरली जो पांच एप्लीकेशन है, कौन सी पांच एप्लीकेशन की मैं बात कर रहा हूं, एक मेजरली जैसे कि शादी डॉट कॉम था, आपने न्यूज़ में भी सुना होगा, शादी डॉट कॉम, कुकू एफ एम, या फिर मैं बात करूं और भी कुछ एप्लीकेशन थे जिसको कि प्ले स्टोर से, नौकरी डॉट कॉम, इनको प्ले स्टोर से रिमूव कर दिया गया था और फिर बोला गया भैया तुम्हें पेमेंट देना ही देना पड़ेगा। तो ये एक ना बहुत मेरे हिसाब से सही नहीं है। आपको अगर चाहिए तो आप बिजनेस में कैसे पार्टनर बन सकते हैं किसी के, एक तरीके से तो पार्टनर बन गए, जितनी हमारे बच्चों की फीस आएगी सब में वो तीस परसेंट लेंगे। आपकी एक मिनिमम फीस होनी चाहिए गूगल की, जो कि आपने अब एप्पल है, आईओएस है, उस साल के सात आठ हजार रुपए लेता है, बोलता है भैया हमारी फीस है जो हम आपको स्टोर पे दे रहे हैं। तो कुछ ऐसा मिनिमम फीस होना चाहिए जो हमने दे दिया धीरे धीरे इकट्ठा करके, और उसके बाद फिर उन्हें कोई मतलब नहीं होना चाहिए। तो डायरेक्टली बोल रहे हैं कि सब जितने भी डिजिटल मार्केट है, जितने भी डिजिटल स्टोर है, सबके अंदर हम पार्टनर बन गए। मैं गूगल को बिजनेस पार्टनर नहीं बना रहा, लेकिन वो बन चुका है। मैं गूगल की बात नहीं मान रहा, लेकिन मैं मान रहा हूं। कुछ ऐसी स्थिति आ गई है। तो बस मुझे यही कहना था इस वीडियो के अंदर कि सर आपको, आप कहीं भी जाएंगे आप देख भी सकते हैं, क्या देख सकते हैं सर, यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है कि Google to enforce thirty percent take from in the app purchase next year. Next year का मतलब क्या होता है, अप्रैल मार्च के बाद ही खत्म हो जाता है, और इन्होंने मार्च में ही बहुत सारे एप्लीकेशन डिलिस्ट करे हैं। कम से कम दो सौ से तीन सौ जो कि एडुकेटर हैं, जो कि कोचिंग करवाते हैं, जो बच्चों को एजुकेशन देते हैं सस्ते पे, उनका ऐप हटा दिया गया है। साफ साफ लिखा हुआ है। मैं एक ऑथेंटिकेट आपको दिखा रहा हूं सीएनबीसी, जिसके अंदर साफ साफ बोला हुआ है कि थर्टी परसेंट फीस लेगा। तो मैं उसके अंदर देखिए अब क्या कर सकते हैं, आगे जो होगा सो होगा। बस मुझे यही मैसेज देना था। अभी फिलहाल आप लोगों के कोर्सेज के प्राइस नहीं बढ़े हैं। अगर हमारे ऊपर एक से दो दिन में जैसे भी आता है इम्प्लीमेशन, तो हम क्या कर सकते हैं, नहीं कर सकते, हमें भी नहीं पता कि आगे चल के क्या होगा। फिलहाल के लिए फोर सेवेंटी फाइव रुपीज़ जो था वही हम प्राइस आपको दे रहे हैं इस टाइम पे। जिन बच्चों को एनरोल होना है वो हो सकते हैं, और वेबसाइट पे मैंने इस चीज़ के बारे में डिस्कशन किया हुआ है, वो आपको लेना है, डिस्क्रिप्शन में जा सकते हैं। बाकी ये चीज़ें ना देखा जाए जेन्युइनली थर्टी परसेंट ठीक नहीं है, अगर एक परसेंट दो परसेंट होता है चल यार ठीक है, यानी अगर आप पैसे कमा रहे हो ना तो आपको खर्चने में दिक्कत नहीं है। अगर आपके पॉकेट में पैसे हैं ना तो आप कुछ भी बाय करने जाओगे तो कई जगह पैसे हैं खरीद लेते हैं, लेकिन जब हमारे पास पैसे ही नहीं है तो हम किस तरीके से ये सारी चीज़ें करेंगे। तो होपफुली आपको मेरी बातों को समझ में आएगी और आप इस चीज़ को समझोगे। इन केस अगर प्राइस सीधा सीधा बढ़ जाता है एप्लीकेशन पे तो उसके अंदर हम कोई भी ट्यूटर रिस्पॉन्सिबल नहीं होंगे। हम जितने भी ट्यूटर हैं वो बहुत मजबूर हैं इसको लेके कि भाई किस तरीके से ये चीज़ें हटा दे। गवर्नमेंट कुछ ऐसे सेक्टर जैसे बेटिंग सेक्टर है वहाँ पे लगा सकती है, तीस के वहाँ पचास परसेंट लगाइए, क्योंकि जो चीज़ें लोगों के लिए नुकसानदायक हैं, आप गवर्नमेंट वाइन के ऊपर लगाते हो ना, आप 200 परसेंट तीन सौ परसेंट का टैक्स लगाइए क्योंकि वो हेल्थ के लिए सही नहीं है। लेकिन अगर गवर्नमेंट कहती है कि एजुकेशन देना, एजुकेशन एक हेल्थ के लिए हार्मफुल है, आप 80 परसेंट टैक्स लगा दीजिए। जो चीजें हमें करना चाहिए मेरे हिसाब से, देखिए जीएसटी 18 परसेंट है, चलिए जो चल रहा है वो चल रहा है, लेकिन गूगल जो इस पे इतना बड़ा एक तरीके से मान के चलो, जैसे बोलते हैं ना कि इतने सारे स्टार्टअप बंद हो गए हैं, कमर जिसे तोड़ बोलते हैं वो कमर तोड़ने वाली बात कर रहे हैं। अब 30 परसेंट का मतलब ऐसा नहीं सिर्फ तीस रुपए लेगी, जिसके कई कोर्सेस ऐसे भी हैं बहुत सारे जो पेरेंट्स बहुत मुश्किल से अफोर्ड करके कैसे कैसे करते हैं। मान लो एक ऐसा कोर्स है जो बच्चा अपना करियर के लिए देख रहा है, उससे करियर बन सकता है, लाख रुपए का कोर्स है अगर मान लो, मैं एग्जांपल ले रहा हूँ, तो तीस हजार उसके पेरेंट्स को तो जितना ब्याज नहीं भरेगा उसके माता पिता, उससे ज्यादा तो गूगल को एज अ कमीशन देना पड़ जाएगा। तो ये क्या होने वाला है नहीं होने वाला मैं नहीं जानता, लेकिन अगर कोर्सेज के प्राइस बढ़ जाते हैं तो उस चीज को आप आ, मुझे भी नहीं पता कब से बढ़ेंगे नहीं बढ़ेंगे, उस चीज को आप समझिएगा। बस आपको यही मैसेज देना था। और सभी मैं टीचर से ये आग्रह करना चाहूँगा, सभी टीचर से, कि सभी को एक यूनिटी बना के एक मैसेज दे। हम ये नहीं बोल रहे कि आप जो है ये चीज़ें करें, हमारी रिक्वेस्ट है कि कुछ हमारे लिए जो ये सेक्टर है इस सेक्टर पे तो नहीं होने चाहिए, बाकी तो वैसे किसी सेक्टर पे भी नहीं होना चाहिए, क्योंकि आप सिर्फ और सिर्फ हमें एक एप्लीकेशन इंडियन गवर्नमेंट को चाहिए कि अपना भी कोई ऐसा मैकेनिज्म तैयार करे। मेरी इंडियन गवर्नमेंट से बहुत रिक्वेस्ट है कि कुछ ऐसा सिस्टम होना चाहिए कि ऑप्शन हो अवेलेबल किसके पास, एज अ कस्टमर के पास, कि वो क्या मोड ऑप्ट करना चाहता है, उस मोड के अकॉर्डिंग वो एप्लीकेशन को यूज कर पाए। हम एंड्रॉयड के अंदर ही ऑप्शन डाल सकते हैं, हमारे इंजीनियर ने ही तो बनाया है सारी चीज़ें, कोई रातों रात थोड़ी किसी ने बना लिया। और आप मानो कि कितने परसेंट, ज़्यादा से ज़्यादा परसेंट लोग इंडियन है जो कि गूगल के अंदर काम करते हैं, तो उन्हीं का दिमाग है। हमारे अंदर बहुत क्षमता है, लेकिन जब हम देखते हैं कि अगर हम बाहर कंट्री में हैं तो ओके है, हम अपनी कंट्री के अंदर थोड़ा बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं, तो कुछ लोगों को अच्छा नहीं लग रहा ये बातें, ये बातें कुछ लोगों को ना हजम नहीं हो रही, यार इतनी आगे कैसे जा रहा है और इतनी तेजी से कंट्रोल कर रहा है, अब हमारी बातें तक नहीं सुन रहा है, पहले हम डर के रहते थे, अब ये डर नहीं रहा, हमें इनके आगे झुकना पड़ रहा है। तो कुछ लोगों को ऐसा करना अच्छा नहीं लग रहा। तो बस थैंक यू सो मच, आप इन बातों को अंडरस्टैंड करेंगे और मेरी बातें जितने ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक आप शेयर करेंगे। थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।